Asia Cup 2023 के ग्रुप स्टेज का आज अंतिम मैच खत्म हो गया और इस मैच के खत्म होने के बाद Asia Cup 2023 के Points Table में काफी बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो इस वीडियो में हम आपको Asia Cup 2023 का नया Points Table बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर कौन सी चार टीम एशिया कप के Super 4 में चली गई। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होगा, इसीलिए वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो आइए जानते हैं Asia Cup 2023 के नए Points Table के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि एशिया कप में आज का मैच यहां पे खेला गया था श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच, और इस मैच के खत्म होते ही Points Table में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो एशिया कप के Points Table में सबसे पहले बात करेंगे ग्रुप बी के Points Table के साथ। तो ग्रुप बी के Points Table में तीसरे पायदान यानी कि बॉटम पे जो टीम है उस टीम का नाम है अफगानिस्तान, और अफगानिस्तान Asia Cup 2023 में अभी तक टोटल दो मैच में पार्टिसिपेट किया, जहां पे पहले मैच में इनको बांग्लादेश ने बड़े अंतर से हराया था और आज दूसरे मैच में अफगानिस्तान को श्रीलंका के हाथों हार का सामना करना पड़ा। तो अभी अफगानिस्तान दो में से दोनों मैच हारने के चलते जीरो अंकों के साथ Points Table में सबसे बॉटम पे है और अफगानिस्तान का जो नेट रन रेट है वो माइनस दो दशमलव जीरो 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 है। और आज श्रीलंका से हारने के साथ ही अफगानिस्तान की टीम का एशिया कप का सफर खत्म हो गया, यानी कि अफगानिस्तान की टीम Asia Cup 2023 से ऑफिशियली बाहर हो गई। वहीं Points Table में दूसरे पायदान पे है बांग्लादेश की टीम, और बांग्लादेश ने इस एशिया कप में अभी तक टोटल दो मैचों में पार्टिसिपेट किया, जहां पे पहले मैच में इनको श्रीलंका ने हरा दिया था, लेकिन दूसरे मैच में बांग्लादेश ने कमाल का प्रदर्शन किया और अफगानिस्तान को बड़े मार्जिन से हराया। तो अभी बांग्लादेश की टीम Asia Cup 2023 में टोटल दो मैच खेल चुकी है, तो दो में से एक मैच जीतने और एक मैच हार जाने के चलते दो अंकों के साथ बांग्लादेश Points Table में दूसरे पायदान पे मौजूद है। और बांग्लादेश का जो नेट रन रेट है वो प्लस जीरो दशमलव तीन सात तीन है और बांग्लादेश की टीम Asia Cup 2023 के Super 4 में ऑफिशियली जा चुकी है। तो अब बात करते हैं ग्रुप बी के Points Table टॉपर के बारे में, यानी कि उस टीम के बारे में जो Points Table में सबसे शिखर पे है। तो पहले नंबर पे है श्रीलंका की टीम, जिसने Asia Cup 2023 में टोटल दो मैच खेले और पहले मैच में उन्होंने हरा दिया था बांग्लादेश को और दूसरे मैच में आज अफगानिस्तान को भी हरा दिया। तो श्रीलंका दो में से दो मैच जीतने के चलते चार अंकों के साथ Points Table में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है और श्रीलंका का जो नेट रन रेट है वो प्लस एक दशमलव जीरो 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 है। और आज अफगानिस्तान को हराने के साथ ही श्रीलंका की टीम Asia Cup 2023 के सुपर फोर में ऑफिशियली जा चुकी है। तो कुल मिलाकर के ग्रुप बी से श्रीलंका बांग्लादेश को सुपर फोर का टिकट मिल चुका है।
तो
आइए अब हम लोग बात करते हैं ग्रुप ए के Points Table के बारे में, जिसमें भारत, पाकिस्तान, नेपाल जैसी टीमें हैं। तो ग्रुप ए के Points Table में तीसरे स्थान यानी कि बॉटम पे जो टीम है उस टीम का नाम है नेपाल। और नेपाल ने Asia Cup 2023 में टोटल दो मैचों में पार्टिसिपेट किया, जहां पे पहले मैच में तो इनको पाकिस्तान ने बड़े अंतर से हराया और इसके बाद दूसरे मैच में नेपाल की टीम को भारत के हाथों 10 विकेट से यहां पे हार का सामना करना पड़ा। तो फिलहाल नेपाल की टीम दो में से दोनों मैच हारने के चलते जीरो अंकों के साथ Points Table में सबसे नीचे यानी कि बॉटम पे है और नेपाल का जो नेट रन रेट है वो माइनस तीन दशमलव पांच सात दो है। और नेपाल की टीम एशिया कप से पूरी तरीके से बाहर हो गई क्योंकि नेपाल के जीरो अंक है और ये टीम सुपर फोर से भी बाहर हो गई। तो अब नेपाल का Asia Cup 2023 में ऑफिशियली डिस्क्वालीफाई कर चुकी है। तो अब बात करते हैं Points Table में दूसरे पायदान की टीम के बारे में। तो यहाँ पे है भारत की टीम और भारत ने Asia Cup 2023 में अभी तक टोटल दो मैच में पार्टिसिपेट किया, जहां पे पहला मैच इनका था पाकिस्तान के विरुद्ध और उस मैच में यहां पे भारत की टीम ने बढ़िया बैटिंग किया, लेकिन जब इंडिया के बॉलिंग का बारी आया तो बारिश आ गया और इस वजह से मैच को वहीं पे बंद कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। लेकिन दूसरे मैच में जब नेपाल के साथ इनका मुकाबला था तो इनको यहाँ पे टारगेट मिला था 145 रनों का और टीम इंडिया ने आसानी से उस टारगेट को चेज कर दिया। तो भारत की टीम अभी तक Asia Cup 2023 में टोटल दो मैच खेल चुकी है, जिसमें से एक मैच में इनको जीत मिला और एक मैच इनका रद्द हो गया। तो अभी भारत की टीम दो में से एक मैच जीत जाने और एक मैच रद्द खेलने के चलते तीन अंकों के साथ Points Table में दूसरे पायदान पे है और भारत का जो नेट रन रेट है वो प्लस एक दशमलव जीरो दो आठ है और भारत की टीम एशिया कप के सुपर चार में ऑफिशियली चली गई और टीम इंडिया एशिया कप के सुपर चार में अपना पहला सुपर हिट मैच पाकिस्तान के खिलाफ 10 सितंबर को खेलेगी। तो अब बात करते हैं Points Table में टॉपर के बारे में। तो यहाँ पे है पाकिस्तान, जिसने Asia Cup 2023 में दो मैच खेले। पहले मैच में उन्होंने नेपाल को हराया और दूसरा मैच भारत के खिलाफ रद्द हो गया।
तो।
अभी नेपाल की टीम टोटल दो में से एक मैच जीतने और एक मैच रद्द खेलने के चलते तीन अंकों के साथ Points Table में सबसे टॉप पे है और यानी कि शिखर पे है। और पाकिस्तान का जो नेट रन रेट है वो प्लस चार दशमलव सात छह जीरो है और पाकिस्तान की टीम सुपर फोर में पहले ही जा चुकी है। तो कुल मिलाकर के ये था एशिया कप का नया Points Table, जहां पे ग्रुप ए से भारत पाकिस्तान और ग्रुप बी से श्रीलंका बांग्लादेश सुपर फोर में जा चुकी है।